हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में। दोस्तों, अगर आप अपने YouTube channel पे अगर शॉर्ट वीडियोस अपलोड करते हैं और आपके शॉर्ट वीडियोस पे व्यूज़ नहीं आ रहे तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक पूरे ध्यान से देखिए, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोग को कुछ टिप्स बताने वाला हूं और अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे अपने शॉर्ट वीडियोज़ में, तो आपका शॉर्ट वीडियोज़ वायरल होगा और उसमें बढ़िया व्यूज़ आएगा। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कौन कौन सा टिप्स है तो पूरे ध्यान से वीडियो को देखना है। अब दोस्तों अगर आप यहाँ पे ट्रेंडिंग सेक्शन में देखते हैं तो यहाँ पे Shorts के सेक्शन में अगर आते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे लोगों का यहाँ पे कितना कितना व्यूज़ आ रहा है। और अगर आप नीचे भी देखते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग कैटेगरी का Shorts चैनल है जिसमें बढ़िया व्यूज़ आ रहा है, मिलियंस में व्यूज़ आ रहा है। तो ऐसा व्यूज़ आपको कैसे मिलेगा? क्या ये सारे लोग अपने वीडियोज़ में अप्लाई कर रहे हैं जो आप अप्लाई करेंगे तो आपके वीडियोज़ पे व्यूज़ बढ़ेगा? चलिए ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। अब दोस्तों मैंने यहाँ पे कुछ टिप्स लिख करके रखा है, अगर आप शॉर्ट वीडियोस बनाते हैं तो ये सारे टिप्स को आप अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों जब हम लोग शॉर्ट वीडियोस बनाते हैं तो ज़्यादातर यहाँ पे 10 सेकंड से लेकर के 60 सेकंड तक का शॉर्ट वीडियोस बनाते हैं। लेकिन अगर आप Instagram पे अभी देख रहे होंगे या फिर यूट्यूब पे देख रहे होंगे तो अभी ट्रेंड क्या चल रहा है, एक सेकंड का शॉर्ट वीडियो। अगर आप एक सेकंड का शॉर्ट वीडियोज़ बनाते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा कुछ देख दिखाने के लिए नहीं होता, लेकिन अगर आप एक सेकंड का वीडियो बनाते हैं सिर्फ उसमें एक छोटा सा मूवमेंट होता है तो उसमें भी अभी बहुत ज़्यादा बढ़िया लाइक्स आ रहा है, बढ़िया उसमें व्यूज़ आता है। तो अगर आप भी ट्रेंडिंग के साथ जाना चाहते हैं तो आप एक सेकंड का वीडियोज़ बना सकते हैं। अब ज़्यादा बहुत ज़्यादा वीडियोज़ नहीं बनाना है, आप एक दो वीडियो ट्राई कीजिए, अगर वायरल हो जाता है बढ़िया है, नहीं वायरल होता है तो आप जिस तरीके से रेगुलर काम कर रहे हैं उस तरीके से आप काम कर सकते हैं। अब दूसरा टिप ये है कि आप जब भी शॉर्ट वीडियोज़ बनाते हैं तो आपको यूनिक और क्रिएटिव वीडियोज़ बनाना है। जैसे आप क्रिएटिव क्या कर सकते हैं तो आप अपने माइंड से अलग-अलग वीडियोज़ अलग-अलग तरीके से बना सकते हैं, या फिर अगर बनाने में कोई भी यूनिकनेस नहीं आ रहा है तो आप उसको एडिटिंग में यूनिक कर सकते हैं। जैसे आपने अभी शॉर्ट वीडियोज़ देखा होगा जहाँ पे लोग कैप्शंस यूज़ कर रहे हैं। कैप्शन जब यूज़ करते हो तो उसमें ट्रांजिशन लगाते हैं, साउंड इफेक्ट लगाते हैं और भी बहुत सारा अलग-अलग इफेक्ट वगैरह यूज़ करते हैं। तो अगर आप भी अगर यहाँ पे यूनिक और क्रिएटिव तरीके से एडिटिंग करेंगे अपने शॉर्ट वीडियो का तो आपका शॉर्ट वीडियो वायरल हो सकता है। अब तीसरा टिप ये है कि अगर आप शॉर्ट वीडियो बना रहे हैं, आपके शॉर्ट वीडियोस पे ज़्यादा व्यूज नहीं आ रहा है और आप यूनिक बहुत ज़्यादा नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको कैसी म्यूज़िक यूज़ करना है, बैकग्राउंड म्यूज़िक जो होता है उसको कैसी रखना है और फास्ट फेज एडिटिंग करना है। अब फास्ट फेज एडिटिंग क्या होता है तो इसमें आपको 2 से 3 सेकंड में आपको भी कट लगा सकते हैं, फिर या फिर ट्रांजिशन यूज़ कर सकते हैं, साउंड इफेक्ट यूज़ कर सकते हैं, टेक्स्ट यूज़ कर सकते हैं, ओवरले यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप हर 2-3 सेकंड में अगर आप कुछ भी एडिटिंग करते हैं तो वो फास्ट फेज एडिटिंग होता है, लेकिन इसको एडिट करना है आपको अपने बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ, तो ये बहुत बढ़िया और क्रिएटिव तरीका से शॉर्ट वीडियो बनता है। और इसको अगर आप यूट्यूब पे अपलोड करेंगे या फिर अगर Instagram पे अपलोड करते हैं तो फिर इसमें बढ़िया व्यूज़ आने का चांस होता है। अब दोस्तों यहाँ पे चौथा टिप ये है कि जब भी आप शॉर्ट वीडियोज़ बना रहे हैं तो शुरू का जो स्टार्टिंग थ्री सेकेंड है, इसमें आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना है। मतलब आप अगर शॉर्ट वीडियो एडिट करने में अगर आपको एक घंटा, दो घंटा का टाइम लगता है तो फर्स्ट थ्री सेकेंड को आपको इतना टाइम देकर के एडिट करना है कि वो बहुत बढ़िया हुक हो जाए। अब यहाँ पे कोई भी अगर आपका शॉर्ट वीडियो देखता है तो फर्स्ट थ्री सेकंड में वो डिसाइड कर लेता है कि इस शॉर्ट वीडियो को पूरा देखना है या फिर इसको हटा देना है, स्किप कर देना है। तो अगर आप पूरा बहुत ज़्यादा मेहनत करके अगर स्टार्टिंग के थ्री सेकंड को एडिट करते, क्रिएटिव तरीके से बनाते हैं, तो लोग थ्री सेकंड को देख करके ही आपके पूरे वीडियो को देखेंगे। और जब पूरा वीडियो अगर आपका देखता देखा जाता है तो फिर आपका जो ऑडियंस रिटेंशन है वो बढ़ता है और फिर आपका वीडियोज़ वायरल होता है। अब दोस्तों अगर आपको शॉर्ट वीडियोज़ वायरल करना है तो पांचवा टिप्स क्या है, तो अगर आप शॉर्ट वीडियो अपलोड कर रहे हैं तो आपको राइट टाइम पे आपको अपलोड करना चाहिए। अब जैसे मान लेते हैं कि शॉर्ट वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करने का राइट टाइम क्या है, या फिर अगर Instagram पे अपलोड करते हैं तो वहाँ पे सही टाइम क्या है शॉर्ट वीडियो अपलोड करने का। तो अगर आपको पता नहीं है कि आपको कब अपलोड करना चाहिए Reels या फिर शॉर्ट वीडियोस, तो आप जिस कैटेगरी का वीडियोस बनाते हैं, जो भी बनाते हैं, एजुकेशनल वीडियोस बनाते हैं, लिपसिंग वीडियोस बनाते हैं, सॉन्ग में डांस करते हैं, जो भी आप वीडियोस बनाते हैं उसका जो भी टॉप क्रिएटर है उनको आपको फॉलो करके रखना है और आपको ये नोटिस करना है कि वो कौन से टाइम पे वीडियोज़ अपलोड कर रहे हैं। जब आपका न्यू पेज है या फिर न्यू यूट्यूब चैनल है उस टाइम जब आपका थोड़ा सा आप वीडियोज़ अपलोड कर पाते हैं तो एनालिटिक्स में ही आपको दिख जाता है कि आपके लिए कौन सा टाइम सही है जब आपको वीडियो अपलोड करना चाहिए। तो शुरू में आप बड़े क्रिएटर को फॉलो कर सकते हैं, फिर थोड़ा जब वीडियो अपलोड कर लेते हैं तो फिर आप अपना एनालिटिक्स को फॉलो करके वीडियोज़ अपलोड कर सकते हैं सही टाइम पे। अब दोस्तों मैं आप लोग को नेक्स्ट टिप्स बताता हूँ और टिप नंबर सिक्स है कि आपको अपने शॉर्ट वीडियोज़ हो या फिर Reels हो, उसमें ऑडियंस से एंगेजमेंट आपको लेना है। अब एंगेजमेंट आप कैसे ले सकते हैं, तो लाइक करने के लिए आप बोल सकते हैं, आप फॉलो करने के लिए बोल सकते हैं, या फिर आपने Instagram पे अभी ऐसा बहुत सारा वीडियोज़ देखा होगा जहाँ पे लोग कुछ कमेंट करने के लिए बोलते हैं। जैसे यहाँ पे बता रहे हैं कि कोई एप्लीकेशन, एडिटिंग एप्लीकेशन, अगर आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है तो आपको कमेंट में लिंक कर, आपको कमेंट करना है तो आपके डीएम में डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप कोई भी कमेंट करवा करके आप वहाँ पे एंगेजमेंट ले सकते हैं अपने ऑडियंस से। और जब आपके ऑडियंस आपके शॉर्ट वीडियो पे या फिर Reels पे अगर एंगेजमेंट करते हैं, लाइक करके, फॉलो करके, कमेंट करके, शेयर करके या फिर स्टोरी लगा करके, तो यहाँ पे जो भी प्लेटफॉर्म है उनको लगता है कि ये जो रील है या फिर ये जो वीडियो है ये बहुत बढ़िया, लोग इसको शेयर कर रहे हैं, इसमें एंगेजमेंट दे रहे हैं, तो फिर आपके वीडियो को और भी लोगों के पास पहुँचाया जाता है। इसलिए आपको किसी भी तरफ से कोई भी टिप्स यूज़ करके आपको अपने ऑडियंस से एंगेजमेंट ज़रूर से लेना है। अब दोस्तों टिप नंबर सेवन ये है कि आपको हैशटैग यूज़ करना है अपने शॉर्ट वीडियोज़ पे या फिर Reels पे। अब रिलेवेंट हैशटैग या फिर ट्रेंडिंग हैशटैग होना चाहिए। जैसे अगर आप कोई भी सॉन्ग यूज़ कर रहे हैं अपने Reels पे या अपने शॉर्ट वीडियोज़ पे, तो जो भी ट्रेंडिंग सॉन्ग चल रहा है उसका हैशटैग आपको यूज़ करना है। या फिर कोई भी ऐसा टॉपिक अभी चल रहा है जिसमें अभी बहुत ज़्यादा हैशटैग यूज़ किया जा रहा है, जो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, तो वैसे हैशटैग को भी आपको अपने शॉर्ट वीडियोज़ पे या फिर Reels पे यूज़ ज़रूर से करना चाहिए।
अब दोस्तों मैं आप लोग को लास्ट टिप बता रहा हूँ, जो टिप नंबर एट है। अब अगर आप रील्स वीडियो बना रहे हैं या फिर शॉर्ट वीडियोस बना रहे हैं, आपको वायरल करना है, ज़्यादा व्यूज़ लाना है, तो आपको ट्रेंडिंग आपको यहाँ पे चैलेंज क्रिएट करना है। जैसे बहुत बार आपने शायद यूट्यूब पे या फिर रील्स पे देखा होगा, जहाँ पे कोई भी सॉन्ग वगैरह आता है तो यहाँ पे लोग चैलेंज देते हैं कि इस सॉन्ग का जो हुक स्टेप है वो आपको क्रिएट करके बनाना है। अब अगर आप भी इस तरीके से चैलेंज देते अपने ऑडियंस को, तो लोग जब भी उस वीडियो को बनाएंगे तो आपको अपने रील्स में बताना है कि अगर आप इस चैलेंज को कंप्लीट करते तो मुझे टैग ज़रूर से करना है, और अगर आपका बढ़िया वीडियो बनता है तो मैं आपके वीडियो को अपने स्टोरी पे लगाऊंगा। तो इससे क्या होगा कि यहाँ पे जब भी ज़्यादातर लोग अगर आपको यहाँ पे मेंशन करते हैं अपने रील्स पे, अपने स्टोरीज़ पे, तो यहाँ पे आपके अकाउंट का भी रीच बढ़ता है, जिससे व्यूज़ बढ़ेगा। और इसमें से अगर आपको किसी भी ऑडियंस का अगर बढ़िया वीडियो दिखता है तो उसको भी आपको अपने स्टोरी में लगा देना है, ताकि आपके जो फॉलोअर्स हैं उनको भी और भी अगर आपको भी चैलेंज देंगे तो वो अच्छे से फॉलो करेंगे। इसलिए आप ये सारे टिप्स को फॉलो करके अपने अकाउंट को, Instagram अकाउंट को या फिर YouTube शॉर्ट वीडियोस को वायरल कर सकते हैं। और आपको ये ऐसा नहीं है कि आप एक दो वीडियो में इसको अप्लाई करना है, सारे वीडियोस में आपको अप्लाई करना है और कंसिस्टेंट आपको रहना है। कोई भी प्लेटफॉर्म हो, कंसिस्टेंट अगर आप बनाए रखते हैं तो फिर आपका जो वीडियोज़ है वो वायरल होता है, आपके अकाउंट में, आपके चैनल्स पे फॉलोअर्स बढ़ता है। तो आप इसको ट्राई कीजिए, देखिए किस तरीके का रिजल्ट आता है। और कम से कम तो इसको आपको दो महीने तक यानी साठ दिन तक तो आपको अप्लाई करना ही करना है। अगर आपको अच्छा यहाँ पे रीच चाहिए तो साठ दिन अप्लाई करना है, उसके बाद देखिए आपको किस तरीके से रिजल्ट मिलता है। तो बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगा हो तो आपको क्या करना, लाइक करना है, और ऐसे वीडियोस देखने के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल कॉल पर सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों अब चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ।